नमस्कार दोस्तों किया आप भारत में रहते हैं और आप आप आपना नीमशुमुlles कराना चाहते हैं आप अपना गृजट नोटीफिकेशन निकलवाना चाहते हैं लेकिन आप ढूंड रहेएँ गजट आफ़िस ये गजट आफिस है कहांपे जहां पर आप जाके अपना name change करा सकते हैं या अपने legal documents में अपना name correction करवा सकते हैं तो बिना देरी करें discuss करते हैं देखे friends मैं आपको बताऊँ कि Gazette Office कुन लोग जाते हैं Gazette notification किनी निकलवाना परता है पहले मैं आपको ये बताता हूँ देखे कोई भी विक्ति जो कि अपना नाम बदलना चाहता है चाहिए वो पूरा नाम बदल रहा है चाहिए वो अपने नाम में एक spelling एक अक्षर एक करेक्टर बदल रहा है चाहिए अपना surname बदल रहा है मतलब name के साथ किसी भी तरह की छेड़जा़ change करना उसे बोलते हैं उसके लिए गजट notification ही निकलवाना पड़ता है या फिर आप अपने ने में correction कर रहे हैं या फिर आप बोल रहे हैं कि मेरे passport में मेरा नाम गलत लिखा है मेरे education document में मेरा नाम गलत लिखा है मेरे फादर का नाम गलत लिखा है मेरे मदर का नाम गलत लिखा है चाहे आप ये बोलो कि गलत लिख और सही नाम ये है या फिर आप ये बोलो कि मैं बदल के A से B करता हूँ दोनुँ ही चीजों के लिए गजट नोटिफिकेशन निकलवाना पड़ता है और इसी तरह के विक्तियों को गजट ऑफिस जाना होता है और after debit में आपको लिखना होता है मेरा नाम ये मेरे पिता का नाम ये और मैं यहां का रहने वाला हूँ और मैं अपना नाम बदल के सबोज मेरा नाम विपिन है मैं अपने नाम विपिन से बदल के रहूल कर रहा हूँ और मुझे अभी इसी नाम से जाना जाए, ठीक है इस तरह का तो आपको उस certificate को लेके जिस भी चीज में आपकी गलती है या फिर आप अधार में अपना पूरा नाईम बदलना चाहते है तो अधार आधार के नौडल ऑफिस से जाएंगे पासपोर्ट में बदलना चाहते हुआ पासपोर्ट ऑफिस अप्लोड करेंगे अपना वहाँ पर डॉक्यमेंट में मैं गजट अप्लोड करेंगी और उसी की कापी लिखे देंगी मतब जिस भी डिपार्टमेंट में आप नाईम चेंग जाएंगे और अपनी गजट की कापी देंगे अपना नाम चेंगी जाएगा तो ये तो मुझ्दा था कि गजट को कैसे यूज के जा लिख दूँगा और आप वहां से भी ले सकते हैं ठीक है विदान सभा में ट्रफिशन पर उत्रिये सो गजम पीछे चले जाईए आपको सेंटल गजट ऑफिस अब पहुंच जाएंगे अब भया तो आपको सेंटल गजट ऑफिस जाना है या स्टेट गजट ऑफिस जाना है इसके लिए आपको मेरी एक वीडियो देखने पड़ेगी जो कि मैं नीचे डिसक्रप्शन में दे दूँगा कि आपको सेंटल गजट बनवाना चाहिए स्टेट गजट बनवाना चाहिए इन शॉर्ट आप वीडियो देखें और उसका कंक्लूजन निकाले तो वह आपको आपको सेंटल गजट बनवाना चाहिए मेरा फेवरेट है और उसके मैंने रिसन एक्स्प्रेइन भी कहा कि सेंटल गजट क्यों बनवाना चाहिए तो अब कारण क्योंकि 29 राजे हैं सिंपल में बता देता हूं 29 राज में हर राजे का अपना गजट आफिस नहीं है भाई जब बहुत सारे स्टेट का गजट आफिस ही नहीं तो ज्यादा फेवरेबिल कमन सा हुआ सेंटल गजट लगवाते हैं और जिनकी कॉर्मेंट चॉप्स का काम हुआ है वो मुझे फीडबैंक देते हैं कि सेंटल जादा फेवरेबल है और जादा हेल्प करता है और जादा सही और जादा कोस्ट इफेक्टिफ भी ना भी बोला जाए तो लेकिन जादा पावरफुल उन्हें उन जो फीडबैक है मुझे बिला हो है तो इस तरह से आपको मैंने अग्रस अपने नीचे दे दिया है और यप आपको format भी बता दिया कि किस तरह से तीन हो एफट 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 बनेगा नियू से पर मैच जाएगा और सिदी बनेगी ये भी बता दिया इसके बाद भी बहुत सारे लोग का कोशिन हो सकता है कोई बोलेगा जी मेरे को डाइबस के बाद नहीं करना है ठेक है कोई बोलेगा ये 2 से ज़यादा नाम हो सकते हैं और 3 नाम करना चाहते है तो अगर आपको कोई प्रब्लम में तुम्हें एक वीडियो में उसको नहीं बता सकता हूं आपको वीडियो के नीचे कमेंट करके ठेक है या मेरे दिये के वाटसप नेमबर पर वाटसप पर करके या मुझे कॉल करूँगा क्या किसे लाइक करें सस्क्राइब करें टाकि जादा से जादा लोग देखें और जादा से जादा लोगों की हल्प हो सकें धन्यवार प्रेट देए